नमस्कार, सुप्रभात। दोस्तों, तुलसी का पौधा बहुत ही पवित्र होने के साथ साथ इसके आयुर्वेद में भी बहुत सारे औषधीय लाभ हैं, औषधीय गुण हैं, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे हेल्थ बेनिफिट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर सर्दियों में आपका तुलसी का पौधा सूख रहा है या फिर उसकी पत्तियाँ पीली होकर के गिरने लगी हैं और आप इस समस्या से बहुत ही परेशान हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके साथ तुलसी के पौधे के लिए कैसा fertilizer शेयर करने वाले हैं। अगर आप उस fertilizer को अपनी तुलसी के पौधे में डालते हैं, तुलसी के पौधे में यूज़ करते हैं, तो फ्रेंड्स कुछ ही दिनों में आपका तुलसी का पौधा फिर से घना और हरा भरा हो जाएगा। पौधे पर ढेर सारी पत्तियाँ भी आने लगेंगी और वो पीली होकर के भी नहीं गिरेंगी। तो फ्रेंड्स आप हैं Farming Tips यूट्यूब पर। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे आने वाली नई वीडियो की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। चलिए फिर मैं वीडियो की शुरुआत किए देता हूँ। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में हमें अपने तुलसी के पौधे की कुछ ज़्यादा ही देखभाल करनी पड़ती है, कुछ ज़्यादा ही केयर करनी पड़ती है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तुलसी के पौधे के लिए खास देखरेख के बारे में, खास केयर टिप्स के बारे में, जिससे सर्दियों में भी हमारा तुलसी का पौधा सूखे नहीं और वो इसी तरीके से घना और हरा भरा बना रहे। तो दोस्तों, तुलसी के पौधे की पहली केयर टिप्स है, पहली देखभाल है, सर्दियों में आपको अपने तुलसी के पौधे को किसी पॉलीथीन या फिर कपड़े की मदद से ढक देना है, जिससे पौधे को कोहरे और ठंड से बचाया जा सके। दोस्तों, दूसरी केयर टिप्स है, सर्दियों में आपको अपने तुलसी के पौधे में ज़्यादा जल नहीं चढ़ाना है। अगर आप अपने तुलसी के पौधे में ज़्यादा जल चढ़ा देते हैं तो आपका तुलसी का पौधा इस वजह से भी पूरी तरीके से सूख जाएगा। तो सर्दियों में आप अपने तुलसी के पौधे में सीमित मात्रा में ही जल चढ़ाएं। और तीसरी केयर टिप्स है, तुलसी के पौधे की हर 15 से 20 दिन बाद गुड़ाई। गुड़ाई करने से पौधे की जो मिट्टी है वो डंप नहीं हो पाती और मिट्टी में जो है हवा भी लग जाती है। चलिए मैं अपनी इस तुलसी के पौधे की गुड़ाई करके भी दिखाई देता हूँ। दोस्तों, ये है हमारा वो तुलसी का पौधा जिसे हमने एक 10 इंच के प्लास्टिक के पॉट में लगाया हुआ है। गमले में जितने भी बीट्स वगैरह हों, घास फूस हो, खरपतवार हो, उसे आपको निकाल करके फेंक देना है। और उसके बाद आपको एक गार्डन टूल लेना है और इस तरीके से आपको अपनी तुलसी के पौधे की गुड़ाई कर देनी है, मिट्टी की गुड़ाई कर देनी है। गुड़ाई आपको बहुत ही सावधानी से करनी है, जिससे हमारे पौधे की रूट ना कट जाए, जड़ें ना कट जाएं।
गुड़ाई आपको तीन से चार इंच गहराई में करनी है। तो हमने यहाँ पर अपनी तुलसी के पौधे की गुड़ाई अच्छे से कर दी है। मिट्टी जो है पूरी तरीके से भुरभुरी बन गई है। ये देखिए, अब आप इस मिट्टी में कम से कम दो से तीन घंटे की धूप लग जाने दें। और चौथी केयर टिप्स है फ्रेंड्स पौधे के लिए fertilizer. दोस्तों, ये पाँच घंटे बाद की शूटिंग है और मिट्टी में पाँच घंटे की अच्छे से धूप लग गई है। मिट्टी जो है पूरी तरीके से ड्राई हो गई है, सूख गई है। चलिए अब हम तुलसी के पौधे के लिए fertilizer तैयार किए लेते हैं। दोस्तों, तुलसी के पौधे के लिए विशेष fertilizer बनाने के लिए हमने यहाँ पर मस्टर्ड केक पाउडर लिया हुआ है। इसके अलावा आप साबित भी मस्टर्ड केक ले सकती हैं, कुछ इस प्रकार की। एक चम्मच आपको मस्टर्ड केक पाउडर लेना है और उसके बाद आप एक कोई प्लास्टिक का बर्तन ले लीजिए। हमने यहाँ पर एक प्लास्टिक का टब लिया हुआ है और उसके बाद आपको लेना है पानी। पानी आपको ताज़ा लेना है, तो हमने यहाँ पर एक लीटर जो है ताज़ा पानी ले लिया है। पानी आपको खारा नहीं लेना है और उसके बाद आपको लेना है मस्टर्ड केक पाउडर और इस तरीके से आपको एक चम्मच मस्टर्ड केक पाउडर, सरसों खली पाउडर आपको पानी में डाल देना है और इस तरीके से आपको उसे पानी में डाइल्यूट कर देना है, मिक्स कर देना है और उसके बाद आपको इसे छोड़ देना है कम से कम दो दिन के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने इसी तरीके से जो है मस्टर्ड केक पाउडर पहले ही तैयार किया हुआ है। इसे हमने जो है दो दिन के लिए छोड़ दिया था और इस तरीके से आपका जो है मस्टर्ड केक fertilizer तैयार हो जाएगा, सरसों खली खाद तैयार हो जाएगी। इसका जो कलर है वो कुछ इस तरीके का हो जाएगा। चलिए अब मैं आपको अपनी तुलसी के पौधे में सरसों खली खाद को डाल करके दिखाई देता हूँ। एक गिलास आपको सरसों खली खाद लेनी है और इस तरीके से आपको अपनी तुलसी के पौधे में सर्दियों में सरसों खली खाद डाल देनी है। इससे आपका तुलसी का पौधा सूखेगा नहीं और पत्तियाँ भी पीली होकर के नहीं गिरेगी। तो इस तरीके से आप सर्दियों में तुलसी के पौधे को सूखने से बचा सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक कीजिए और इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे वो भी सर्दियों में अपनी तुलसी के पौधे को सूखने से बचा सकें। तो फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.